हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? B L L B eight semester के स्टूडेंट्स और LLB third semester के स्टूडेंट्स के लिए आज का मेरा वीडियो होने जा रहा है, जो है ADMINISTRATIVE LAW। तो BLLB eight semester का जो है फर्स्ट पेपर जो होगा ADMINISTRATIVE LAW का होगा। आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम के बच्चों के लिए ये वीडियो है। इसके अंदर हम, अ, जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और रिट से जुड़ा हुआ कम से कम एक या दो क्वेश्चन आपके हर बार हर पेपर में आते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने जा रहा है, कोई भी बच्चे बिल्कुल इसको मिस ना करें, लास्ट तक पूरा वीडियो देखें। और जैसे हर बार हम प्रॉमिस करते हैं कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस विद आंसर्स आपको प्रोवाइड कराएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड कराएंगे, उसी सीरीज़ में अब हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे वीडियो बनाना शुरू की है। ये वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो एवरी सेमेस्टर के हर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे मैं जो है आपको वीडियो बना के दे रहा हूँ ताकि आपके वो टॉपिक्स कवर हो जाएं। बहुत सारे बच्चों के रेगुलर जो है ये क्वेरीज आ रही थी कि सर हमें ना टॉपिक्स मिल नहीं पा रहे और काफ़ी दिक्कत होती है, तो आप एक बार अगर ओवरव्यू करके एक वीडियो बना देंगे तो काफ़ी ईजी रहेगा बच्चों के लिए। तो इसलिए मैंने क्या किया कि हर सेमेस्टर के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक सब्जेक्ट वाइज जो है उसके ओवरव्यू वीडियो बना दिए हैं। तो उसी तरीके से आज जो हम कवर कर रहे हैं वो writs, different types of writs cover कर रहे हैं। तो रिट्स जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है, क्योंकि ये जो रिट्स है इससे जुड़ा हुआ हर बार एक से दो क्वेश्चन आता है। तो स्टूडेंट्स तैयार हो जाइए BLLB eight semester के। आपके एग्ज़ाम भी मैं बता देता हूँ कब होंगे। एग्ज़ाम आपके जून में हो जाएंगे, डेफिनेटली जून में आपके एग्ज़ाम होंगे। इस बार यूनिवर्सिटी बिल्कुल डिले नहीं करेगी। आपको याद होगा पिछली बार भी काफ़ी सारे सर्कमस्टेंसेस ऐसे बन रहे थे कि जनवरी में भी शायद बीच में या लास्ट में हो जाए दिसंबर का जो एग्ज़ाम था, लेकिन यूनिवर्सिटी ने बिल्कुल कमिट किया हुआ था कि टाइम से एग्ज़ाम कराने। इतनी सारी परेशानियों की वजह से एग्जामिनेशन फॉर्म भरने में दिक्कत थी, फिर उसके बाद एडमिट कार्डों में काफ़ी प्रॉब्लम हो रही थी, सेंटर बच्चों के रोज़ चेंज हो रहे थे, लेकिन फिर भी इन्होंने क्या किया, टाइम से एग्ज़ाम शुरू कराई दिए थे दिसंबर लास्ट वीक से। तो इस बार भी वही सब है, टाइम से एग्ज़ाम होगा, जून में एग्ज़ाम होगा, बिल्कुल भी डिले नहीं होगा। तो आप ये मान के चलें कि जून फर्स्ट वीक में आपके एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। दूसरी क्वेरी जो स्टूडेंट की आती है वो ये आ रही है कि सर रिज़ल्ट कब आएगा। तो रिज़ल्ट के लिए मैं बता दूं कि रिज़ल्ट थोड़ा सा डिले हो रहा है और 15 से 20 मार्च के बीच बीच में आपका रिज़ल्ट भी आ जाएगा। और एक और इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट है वो ये है कि आपके एग्जामिनेशन फॉर्म भी जल्दी ही आने वाले हैं। तो मार्च एंड तक आपके एग्जामिनेशन फॉर्म भी आ जाएंगे, एग्जामिनेशन फॉर्म भर देंगे तो आपको ये लगेगा कि हाँ एग्ज़ाम आ रहा है। तो आइए आज का इंपॉर्टेंट वीडियो शुरू करते हैं। BLLB eight semester के बच्चों के लिए ये वीडियो रहने वाला है। इसमें जो हम कवर कर रहे हैं वो रिट्स है। तो आज हम different types of writs cover करेंगे। तो रिट्स से जुड़ा हुआ इंपॉर्टेंट वीडियो, आइए आप वीडियो की नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और देखते हैं।
क्या इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज का जो वीडियो है EDUCATOR OF DELHI आपके लिए लेके आया वो है ADMINISTRATIVE LAW। तो आज हम रिट्स कवर कर रहे हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ रिट्स। जो रिट्स है ये कोई नया टॉपिक नहीं है। फाइव टाइप्स ऑफ रिट्स आपने बहुत पहले से पढ़ रखा है। फर्स्ट सेमेस्टर से जब आप LLB के स्टूडेंट हुए, लॉ के स्टूडेंट हुए, BLLB के स्टूडेंट हुए, तो आपने पहले ही इसके बारे में पढ़ लिया। तो यहाँ पे हम रिट्स की बात कर रहे हैं, विद स्पेशल रेफरेंसेस की बात कर रहे हैं। तो writs of habeas corpus, writs of prohibition, writs of certiorari और writs of mandamus, writs of quo warranto. ये टोटल पाँच रिट्स हैं जिसे हम special writs articles provision constitution का कहते हैं। तो constitution of India high court और सुप्रीम कोर्ट को ये पावर देती है कि स्पेशल मैटर्स के अंदर जहाँ पर ज़रूरी हो, जहाँ पे फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हो रहा हो या कॉन्स्टिट्यूशन के लॉज को बाईपास किया जा रहा हो, तो वहाँ पे इस टाइप की जो रिट्स है वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट इशू कर सकते हैं। टोटल फाइव रिट्स है, writs of habeas corpus, writs of prohibition, writs of certiorari, writs of mandamus और रिट्स ऑफ क्यो वारंटो। तो रिट्स जो हैं वो लीगल ऑर्डर्स हैं जो इशू किए जाते हैं कोर्ट के, ठीक है, कंपेल करने के लिए, रिस्ट्रेन करने के लिए किसी भी स्पेसिफिक एक्शन के against. They are crucial tools in the realm of the ADMINISTRATIVE LAW used to the safeguard of the individual liberties and ensure the proper governance. तो हम बात कर रहे हैं कि इसकी इंश्योर प्रॉपर गवर्नेंस की बात कर रहे हैं, जहाँ पे इंडिविजुअल के राइट्स और लिबर्टीज को प्रोटेक्ट करना। तो here an overview of the five important writs. यहाँ पे फाइव इंपॉर्टेंट रिट्स है जिनका हम ओवरव्यू करेंगे with special reference to writ of habeas corpus, writs of prohibition, writs of certiorari, writs of mandamus and writs of quo warranto. तो ये जो रिट है ये स्पेशल प्रोविजंस के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन को प्रोटेक्ट करने के लिए और प्रॉपर गवर्नेंस के लिए यूज की जाती है। तो रिट्स इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके कॉन्स्टिट्यूशन का भी, आपके एग्जाम का भी। एटलीस्ट वन या टू क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते ही आते हैं इसके। तो टेन टू ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन इसमें से आपको इजीली मिल जाएगा। तो आइए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। EDUCATOR OF DELHI जो है आपके लिए लेके आया आज ADMINISTRATIVE LAW, जिसमें हम एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक कवर कर रहे हैं रिट्स। तो रिट्स मैंने आपको पहले ही बता दिया कि रिट्स जो है वो फाइव टाइप्स की होती है। तो पांच तरह के रिट्स में पहली जो रिट्स है वो है हेबियस कॉर्पस। अगर हम पर्पस की बात करें कि रिट्स ऑफ हेबियस कॉर्पस क्यों इश्यू की जाती है, तो रिट्स जो है वो प्रोटेक्ट करती है इंडिविजुअल के राइट्स को, पर्सनल लिबर्टीज को, ये प्रिवेंट करती है अनलॉफुल डिटेंशन, इम्प्रीजमेंट, ठीक है, किसी भी व्यक्ति को गलत तरीके से बंधक बनाया जाए, रोका जाए, ठीक है, उसको इम्प्रीजमेंट किया जाए, उस कंडीशन में writ of habeas corpus file हो सकती है। इसके एप्लीकेशन कौन दे सकता है? If a person believe they are being held unlawfully, ऐसा कोई भी व्यक्ति जो ये सोचता है कि उसको गैर कानूनी तरीके से रोक के रखा हुआ है, they or someone on their behalf, वो खुद या उसके बिहाफ पर कोई और फाइल कर सकता है writ of habeas corpus. Supreme court, high court में जाके वो writ of habeas corpus file कर सकता है। अब इसके इफेक्ट क्या है? जो कोर्ट है वो ऑर्डर कर सकती है custodian to produce the detained person before the court, यानी कि कोर्ट ऑर्डर करेगी भाई जिसको आपने बंधक बनाया, डिटेन करके रखा हुआ है, जेल में डाला हुआ है, उस व्यक्ति को कोर्ट के सामने पेश किया जाए, जस्टिफाई किया जाए लीगैलिटी ऑफ द डिटेंशन, कि आपने किस गुनाह, किस धारा, किस सेक्शन के अंदर इस व्यक्ति को डिटेन किया हुआ है। If the detention is found to be unlawful, अगर किसी भी तरीके की डिटेंशन जो है वो अनलॉफुल पाई जाती है तो person must be release, person को रिलीज किया जाता है। इसका सबसे ताज़ा उदाहरण जो है हमारे पाकिस्तान में मिलता है रिट ऑफ हैबियस कॉर्पस का, जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेकर जो सरकार द्वारा था वो, अ, इमरान खान को जो है अनलॉफुल रिटेन किया हुआ था, जेल में बंद किया हुआ था, इम्प्रीजमेंट किया हुआ था, तो उन्होंने क्या किया, कोर्ट ने बोला कि इमरान खान को हमारे सामने पेश किया जाए। तो इमरान खान को कोर्ट के सामने पेश किया गया। कोर्ट ने पूछा कि आपने किस पावर से, किस सेक्शन में इसको जो है डिटेन किया हुआ है। तो वो डिटेन जो किया हुआ था उसमें वो, वो प्रूव नहीं कर पाए कि वो किस तरह का लॉफुल डिटेन था, तो इसलिए उसको अनलॉफुल मानते हुए कोर्ट ने रिलीज कर दिया था, इमरान खान को छोड़ दिया था और कोर्ट से इमरान खान की आज़ादी हो गई थी। अब आता है आपका रिट ऑफ प्रोहिबिशन। अगर हम रिट ऑफ प्रोहिबिशन की बात करें तो इसका पर्पस क्या है, ये क्यों इशू की जाती है? तो रिट ऑफ प्रोहिबिशन जो है इशू की जाती है प्रिवेंट करने के लिए इंफीरियर कोर्ट, ट्रिब्यूनल और administrative body from exceeding its jurisdiction. जो भी लोअर कोर्ट अपने जुरिडिक्शन से बाहर जाकर कोई काम कर रही है, acting beyond its legal authority, वो अपनी लीगल अथॉरिटी से बियॉन्ड काम कर रही है, तो उसको रिट ऑफ प्रोहिबिशन यूज कर की जा सकती है, उसके अगेंस्ट फाइल की जा सकती है। एप्लीकेशन कौन दे सकता है इसकी? This writ is typically sought by the higher court or authority to restrain a lower court or tribunal from taking a particular action. तो यहाँ पे हायर कोर्ट जो है वो लोअर कोर्ट को इंस्ट्रक्शन इंस्ट्रक्शन इशू कर सकती है कि आपने किस अथॉरिटी के अंदर ये डिसीजन दिया, आपका जुरिडिक्शन क्या है, आपने जुरिडिक्शन को एक्सीड क्यों किया, इसके इफेक्ट क्या है। If the court find that the lower authority is acting beyond the jurisdiction, मान लो कोई भी ट्रिब्यूनल है, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल ही हो गया, उसने किसी भी ADMINISTRATIVE LAW को इस तरह से एनफोर्स किया कि वो इन्फ्रीजमेंट यानी दूसरे लॉ का जो है उसके जुरिडिक्शन के अंदर घुस गए, तो यहाँ पर वो कोर्ट जो है उसको कैंसिल कर सकती है डिसीजन को, या लिमिट कर सकती है, चेंज कर सकती है। The writ of prohibition prohibit further action and ensure the adherence to the law. तो रिट ऑफ प्रोहिबिशन जो है उस एक्ट के अंदर जो भी लोअर कोर्ट का डिसीजन है उसको फर्दर आगे कार्रवाई करने से रोक सकती है, प्रोहिबिट कर सकती है। तो ये हमारा दो रिट, टोटल पाँच हमारे पास रिट्स है, तो टोटल रिट हमारे पास पाँच है। अब हम बात करेंगे EDUCATOR OF DELHI ADMINISTRATIVE LAW का, आज हम टॉपिक कर रहे हैं रिट नंबर थ्री करेंगे, रिट ऑफ सर्टियोररी। तो पर्पस क्या है इसका, जो रिट ऑफ सर्टियोररी वो इश्यू किया जाता है हाई कोर्ट के थ्रू रिव्यू करने के लिए decisions of lower court और ट्रिब्यूनल। जब भी हाई कोर्ट को ये लगता है किसी महत्वपूर्ण केस के अंदर लोअर कोर्ट जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है उसके, उसको डिसीजन को या उसके प्रोसीडिंग को जो है देखा जाए, चेक किया जाए, इंश्योर किया जाए कि जो भी प्रोसीडिंग चल रही है वो लीगल फ्रेमवर्क के अंदर ही चल रही है, तो इसलिए ये क्या इशू किया जाता है, रिट ऑफ सर्टियोररी इशू किया जाता है। हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए अभी आगे वीडियो में है और मैं हिंदी मीडियम में भी आपको सारी चीज़ें समझाऊँगा। तो एप्लीकेशन जो है वो पार्टी जो है डिससेटिस्फाइड हो जाती है अगर लोअर कोर्ट के डिसीजन से, तो वो पिटीशन लेके सिल्ट ऑफ, रिट ऑफ सर्टियोररी लेके डिसीजन को रिव्यू करवा सकती है हाई कोर्ट से। इसका इफेक्ट क्या होता है, अगर ये गारंटेड होती है कि हायर कोर्ट जो है रिव्यू करेगी लोअर कोर्ट की प्रोसीडिंग को, तो उसको क्वैश कर सकती है, उसके डिसीजन को फाइंड कर सकती है एरर, ठीक है, और जुरिडिक्शनल जो भी उसका इशू है उसको चेक कर सकते हैं। रिट ऑफ मैंडमस, अगर हम रिट ऑफ मैंडमस की बात करें तो उसका पर्पस क्या है, writ of mandamus compels a public official, government body और lower court to perform a duty that is required by the law. तो रिट ऑफ मैंडमस जो है वो हायर कोर्ट जो है वो इश्यू करती है किसी भी पब्लिक ऑफिशियल को, किसी भी गवर्नमेंट बॉडी को, किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को, किसी लोअर कोर्ट को कि आप अपनी ड्यूटी पूरी कीजिए। यानी कि कोई भी सरकारी अधिकारी अगर अपनी ड्यूटी को पूरा नहीं कर रहा है, उसको नेग्लिजेंस कर रहा है, तो उस कंडीशन में हायर कोर्ट ऑर्डर के थ्रू, रिट के थ्रू ये कह सकती है कि आपकी ड्यूटी है, जिम्मेदारी है इस काम को करने की, आप इस काम को करिए। तो ये जो एप्लीकेशन होती है usually sought when there is a failure और refusal to perform a statutory duty. तो ये जब इश्यू की जाती है जब कोई सरकारी अधिकारी अपने काम को नहीं करता।
इसका मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ आपको। फॉर एग्जांपल मान लो कि एक एग्रीड पार्टी है, इफेक्टेड पार्टी है, वो अपनी बेटी से छेड़छाड़ के मुद्दे पर एसएचओ के पास जाता है, थाने जाता है लोकल मुकदमा दर्ज कराने के लिए उस पर्सन के खिलाफ जो उसकी बेटी को लगातार परेशान कर रहा है। लेकिन जब भी वो जाता है कंप्लेंट करने, तो हर बार जो एसएचओ या जो भी थाने में उसको आईओ मिलता है, कोई हेड कांस्टेबल मिलता है, कोई कांस्टेबल मिलता है, तो हमेशा वो ये कहता है कि प्रूफ लाओ, पहले प्रूफ लाओ, प्रूफ लाओगे तभी हम आपके कंप्लेंट को जो है दर्ज करेंगे। अब ये व्यक्ति परेशान हो जाता है तीन चार महीने लगातार जाते जाते, तो ये क्या करता है, रिट फाइल कर देता है हाई कोर्ट में कि मेरे केस को ये पब्लिक अथॉरिटी जो है, ये जो पब्लिक ऑफिशियल है, जो पुलिस डिपार्टमेंट है, वो कंप्लेंट दर्ज नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि पुलिस की ये जिम्मेदारी है कि कोई भी कंप्लेंट लेके आए तो उसके कंप्लेंट को तुरंत दर्ज किया जाए, उस पर फर्दर इन्वेस्टिगेशन कर कर पुलिस टीम ये डिसाइड कर सकती है कि वो कंप्लेंट करेक्ट है या रॉन्ग है। अगर रॉन्ग है तो उसको रिटर्न कर देंगे, बंद कर देगा, डिस्पोज कर देगा। लेकिन अगर करेक्ट कंप्लेंट है तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। तो इस कंडीशन में जो हाई कोर्ट है या जो सुप्रीम कोर्ट है वो रिट ऑफ मैंडमस इशू करेगा उस पर्टिकुलर थाने के खिलाफ। उस एच एस को जो है प्रेजेंट होने के लिए कोर्ट बुलाया जाएगा और पूछा जाएगा कि आप अपनी पब्लिक ड्यूटी को फॉलो क्यों नहीं कर रहे हैं, क्यों कंप्लेंट दर्ज नहीं की। तो इसका इफेक्ट क्या होता है, कोर्ट इशू कर सकती है रिट, ऑर्डर कर सकती है ऑफिशियल को, बॉडी को कि आप अपनी स्पेसिफाइड ड्यूटी पूरा कीजिए। तो मैंडमस क्या है, डायरेक्ट करती है रेमेडी को, aimed at enforcing public duty. तो इसमें एक ही रेमेडी है कि पब्लिक ऑफिशियल को उसकी पब्लिक ड्यूटी पूरा करने के लिए निर्देश किया जा सकता है। तो ये हमारी टोटल चार writ cover. Writ number five है हमारी रिट ऑफ क्यो वारंटो। तो टोटल फाइव रिट्स हैं, इनको अच्छी तरह करना है। आपका फर्दर जुडिशरी के एग्जाम में भी रिट्स जो हैं काम आएंगे, आपको एक एक रिट्स के बारे में पता होना वैसे भी चाहिए। पर्पस क्या है इसका, रिट ऑफ क्यो वारंटो जो है यूज की जाती है चैलेंज करने के लिए legality of the person holding a public office और एक्सरसाइजिंग अ पब्लिक फ्रेंचाइज। कोई भी ऐसा व्यक्ति जो किसी पब्लिक अथॉरिटी के ऊपर बैठा है, किसी सार्वजनिक पद पर बैठा हुआ है, उस व्यक्ति ने अगर उस पद को रखने की कोई योग्यता नहीं है, लेकिन फिर भी उसको किसी वजह से, किसी बड़े ऑफिसर की मर्जी से, किसी बड़े राजनेता की मर्जी से, किसी बड़े पॉलिटिशियन के कंसर्न से, प्रधानमंत्री, होम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, इन किसी की मर्जी से बिना योग्यता होते हुए भी उसको उस पद पे बैठा दिया गया, या, अ, उसका भी प्रमोशन का रैंक, रैंक के अकॉर्डिंग, एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग, सीनियरिटी के अकॉर्डिंग अभी उसका प्रमोशन का नंबर नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ सीनियर लोगों को बाईपास करके उसको प्रमोशन दे दी, किसी नेता का कोई जानकार है या कोई और, इस वजह से। तो ऐसी कंडीशन में रिट ऑफ क्यो वारंटो फाइल होती है कि आपने किस अथॉरिटी के अंदर इसको प्रमोशन दी है या इसको उस पद पर बैठाया है। तो इसे एप्लीकेशन कहते हैं। यहाँ पे इनिशिएट कर सकते हैं गवर्नमेंट को, कोर्ट जो है वो पूछ सकती है, कोई भी इंडिविजुअल जो है वो इसके खिलाफ रिट फाइल कर सकता है, right to hold a public office, कि आपने किस जिम्मेदारी से, किस आ, किस मकसद से या फिर कौन से क्वालिफिकेशन से इस पद को ग्रहण किया हुआ है। तो इसका इफेक्ट क्या है, कोर्ट जो है फाइंड करती है that person holding the office does so unlawfully, it may issue an order to remove the person from the office. अगर कोर्ट को लगता है कि ये व्यक्ति जो इस पद पर बैठा हुआ है वो इस पद पर बैठने के लायक नहीं है, तो कोर्ट क्या करती है, उसको उसके पद से हटा देती है अनलॉफुली, अगर कोई भी ऐसा अपॉइंटमेंट हो जाता है तो। This writ play a crucial role in upholding the law. तो ये जो रिट है वो अच्छी रिट है, ये लॉ की जो कमियां हैं उनको दूर करती है, प्रोटेक्ट करती है इंडिविजुअल के राइट को, इंश्योर करती है प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन को और जुडिशियल कंडक्ट को। They serve as powerful tool for the judicial review and oversight. तो ये एक पावरफुल टूल है जो जुडिशियल रिव्यू करने के लिए यूज़ किया जाता है और प्रशासनिक गलतियों को सुधारने के लिए भी इस्तेमाल होता है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों के पास पावर है इस तरह के रिट्स को इश्यू करने की। अब हम हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए भी देख लेते हैं। तो हम कर रहे हैं वृत्ति। वृत्ति मतलब रिट्स, जो एक कानूनी आदेश है जो कोर्ट द्वारा विशेष विशेष क्रियाएं करने या रोकने के लिए जारी किए जाते हैं। इसका उद्देश्य व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा करना, सही शासन सुनिश्चित करना है। तो यहाँ हिंदी में पांच मुख्य वृत्तियों यानी कि habeas corpus, prohibition, certiorari, mandamus और क्यो वारंटो के साथ उनकी विशेष संदर्भ के साथ विवेचना भी करेंगे। तो टोटल हम पांच रिट समझेंगे। पहली रिट जो है हमारी हैबियस कॉर्पस। हैबियस कॉर्पस क्या कहती है? यह वित्री व्यक्ति के व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा करती है, यानी कि जो रिट है ये इसकी पर्सनल लिबर्टी की रक्षा करती है। अगर किसी व्यक्ति को अवैध नज़रबंदी कर रखी है, जेल में रख रखा है, नज़रबंदी क्या होती है, एक व्यक्ति को समाज से काट देना, एक पर्टिकुलर कमरे के अंदर बंद कर देना या एक घर के अंदर ही उसको लिमिटेड कर देना, बाकी उसको बाहर जाने से रोकना, उसके ऊपर हमेशा दो ऑफिसर बैठा के रखना, पुलिस की सिक्योरिटी लगा देना ताकि वो बाहर ना निकल पाए। तो ऐसी जो ये नज़रबंदी होती है ये कई बार पॉलिटिकल भी की जाती है, जैसे कश्मीर में अलगाववादी नेताओं को नज़रबंद किया जाता है। अनुप्रयोग क्या है इसका, क्यों प्रयोग होता है? यदि कोई व्यक्ति मानता है कि उसे अवैध रूप से रखा जा रहा है तो वह या उसके प्रति व्यक्ति किसी को एक हैबियस कॉर्पस के लिए याचिका दायर कर सकता है। तो वो खुद या उसका कोई जानकार या उसका कोई प्रिय इस तरह की याचिका दायर कर सकता है। प्रभाव क्या है इसका? अगर न्यायालय यह पाता है कि नज़रबंदी अवैध है, अगर कोर्ट को ये लगता है डिटेंशन जो है वो रॉन्ग है, तो व्यक्ति को न्यायालय के सामने प्रस्तुत किया जाना चाहिए और उसे आवश्यकता के आधार पर स्वतंत्र कर दिया जाता है। अगर ये लगता है हाँ भाई उसको करेक्ट नहीं, इनकरेक्ट मैटर से जो है डिटेन किया हुआ है, पॉलिटिकल रिवेंज की वजह से किया गया है, तो उसको तुरंत कोर्ट जो है वो आज़ाद कर। जैसे मैंने एग्जाम्पल भी दिया था अभी आपको, इमरान खान, पाकिस्तान। प्रोहिबिशन, उद्देश्य क्या है प्रोहिबिशन का? प्रोहिबिशन का उद्देश्य किसी न्यायिक अदालत, प्रबंध या प्रशासनिक निकाय को उसकी अधिकारिता से बाहर जाने से रोकना है। यानी कि जितना भी उसको अधिकार क्षेत्र मिला हुआ अगर उसे बाहर जाके वो काम करता है तो उसमें उसको रोका जा सकता है प्रोहिबिशन के थ्रू। तो अनुप्रयोग क्या है? इस वृत्ति को सामान्यतः एक उच्च न्यायालय या प्राधिकृत अदालत द्वारा एक न्यायिक निकाय या प्रबंध से विशिष्ट क्रिया करने से रोकने के लिए मांगा जाता है। तो उसको पर्टिकुलर टास्क करने से रोका ना जा, रोका जाता है प्रोहिबिशन में। इसका प्रभाव क्या है? अगर न्यायालय यह पाता है कि न्यायिक निकाय अपनी अधिकारिता के बाहर कार्रवाई कर रहा है तो प्रोहिबिशन का आदेश जारी होता है और कानून का पालन करने की दिशा में सुनिश्चित किया जाता है। तो ये हो गया रिट ऑफ प्रोहिबिशन। अगला सर्टियोररी। तो उद्देश्य क्या है सर्टियोररी का? सर्टियोररी का उद्देश्य उच्च न्यायालय द्वारा एक न्यूनतम निकाय या प्रबंध के निर्णयों की समीक्षा करना, सुनिश्चित करना, ये कानूनी ढांचे के अंतर्गत किए गए हैं। अनुप्रयोग क्या है इसका? जब किसी को न्यूनतम न्यायिक निकाय के निर्णय से असंतुष्ट होता है तो वह सर्टियोररी की याचिका दायर कर सकता है ताकि उसे निर्णय की समीक्षा हो सके। यानी कि दिए हुए डिसीजन से जब भी कोई संतुष्ट नहीं होगा तो वह रिट ऑफ सर्टियोररी फाइल कर सकता है इवेल्युएट करने के लिए डिसीजंस को। प्रभाव, यदि यह दिखाई देता है कि न्यूनतम निकाय, न्यूनतम न्यायिक निकाय की कार्रवाई में कानूनी त्रुटियां हैं तो वह निर्णय को रद्द कर सकता है। अब है mandamus, writ of mandamus, total हमारी रिट हो गई चौथी। तो उद्देश्य क्या है मैंडमस का? तो मैंडमस वृत्ति किसी सार्वजनिक अधिकारी, सरकारी निकाय, न्यूनतम न्याय को उस कार्य को करने से प्रेरित करने के लिए जारी की जाती है जो कानून द्वारा आवश्यक है। अनुप्रयोग, यह सामान्यतः किसी कानून के कर्तव्य को पूरा करने में असमर्थ या अस्वीकृत मामले में आवेदन कर सकता है। प्रभाव क्या है? न्यायालय वृत्ति जारी करता है और आदेश देता है कि अधिकारी या निकाय द्वारा निर्दिष्ट कार्य करे। मैंडमस एक निर्देशात्मक उपाय है जो सार्वजनिक कर्तव्य को पूरा करने की दिशा में होता है।
को वारंटो को वारंटो क्या उद्देश्य है? को वारंटो वृत्ति का उपयोग किसी को सार्वजनिक पद पर रहने वाले व्यक्ति के कानूनीता को चुनौती देने के लिए किया जाता है। अनुप्रयोग क्या है? इसे सरकार या कोई व्यक्ति आवेदन कर सकता है जो किसी के सार्वजनिक पद पर रहने का अधिकार पर सवाल करता है, जो कहता है कि भाई ये किस अधिकार से इस पद पर बैठा है, तो उसके अधिकारों को पूछने के लिए इस तरह की रिट फ़ाइल की जा सकती है। अब प्रभाव क्या है? यदि न्यायालय यह पाता है कोई व्यक्ति सार्वजनिक पद को अवैध रूप से ग्रहण कर रहा है तो वह उसे पद से हटाने के लिए आदेश कर सकता है। तो ये हमारी टोटल पाँच रिटें हो गई। अब ये है क्या? ये वृत्तियाँ न्याय के निर्णय को सुनिश्चित करने, व्यक्तिगत अधिकारों की रक्षा करने, उच्चतम न्यायालय द्वारा प्रशासनिक और न्यायिक आचरण को सुनिश्चित करने के लिए एक महत्वपूर्ण उपाय है। ये न्यायिक समीक्षा और निगरानी के लिए शक्तिशाली और आवश्यक उपाय के रूप में कार्य करते हैं। तो ये हमारा टोटल जो हमने पाँच रिट आज कवर कर लिए। तो स्टूडेंट्स, अभी मैं आपको लास्ट में एक इंपॉर्टेंट मैसेज दे रहा हूँ कि अगर आपको ADMINISTRATIVE LAW के नोट्स चाहिए तो नोट्स ऑलरेडी रेडी हो चुके हैं। Important question with answer, English medium, Hindi medium दोनों तैयार है। आप मुझसे पीडीएफ ले सकते हैं। तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें हमारे यूट्यूब चैनल को और प्रेस कर दें बेल आइकन को। बेल आइकॉन प्रेस करना इसलिए ज़रूरी है ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। आप मुझे फॉलो भी करें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर, लाइक भी करें। BLLB, LLB all subject notes PDF के साथ विद डिटेल एक्सप्लेनेशन और इजी लैंग्वेज में मेरे पास अवेलेबल है एक अफोर्डेबल प्राइस पर। वीडियो लेक्चर जो है विद डिटेल एक्सप्लेनेशंस भी है हमारे पास। हमारी जो क्लासेस होती हैं उसके भी हमने वीडियो रिकॉर्डिंग्स की हुई हैं, वो भी अवेलेबल है। इसके अलावा और भी एक्सप्लेन वीडियो हैं हमारे पास, वो भी आप हमसे एक रीजनेबल प्राइस पर ले सकते हैं। तो प्लीज़ कांटेक्ट करें EDUCATOR OF DELHI से। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine eight double one nine four double eight double five. हमारा ईमेल नंबर, ईमेल आईडी है किरार twenty nine dot Mukesh at the rate Gmail dot com. तो आज जो हमने कवर किया ADMINISTRATIVE LAW कवर किया, BLLB eight semester का फर्स्ट पेपर है ADMINISTRATIVE LAW। तो बहुत अच्छा रहा आज का वीडियो, और आप मुझे कमेंट लेके ज़रूर बताएँ कि वीडियो आपको कैसा लग रहा है, कितना हेल्पफुल है और मुझे क्या इम्प्रूवमेंट करना चाहिए और किस तरह की चीज़ें जो है वीडियो में जोड़ देनी चाहिए या वीडियो में और क्या-क्या चेंजेस लाने चाहिए। तो इसी तरह से आपके सजेशन मिलते रहेंगे तो मैं और भी वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। तो थैंक यू फ्रेंड्स इतना समय देने के लिए, EDUCATOR OF DELHI को इतना प्यार देने के लिए। इसी तरह से आप EDUCATOR OF DELHI के साथ जुड़े रहें।